हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है Stock Market Tak चैनल पे। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं INDIGO Paints IPO का ट्वेल्थ जनवरी का ग्रे मार्केट प्रीमियम यानी कि डब्बा बाजार में इसका क्या भाव चल रहा है और यह 2021 का पहला IPO कैसे होने वाला है और ग्रे मार्केट में जो आज विस्फोट हुआ है वह आज ग्रे मार्केट प्रीमियम आज कितना बढ़ के हुआ है। सो इन सब के बारे में इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखिएगा और यदि चैनल पर पहली बार विजिट किए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को दबा दीजिए, क्योंकि जब भी मैं ग्रे मार्केट और न्यू IPO से रिलेटेड इस चैनल पर वीडियो डालूँ तो आप तक नोटिफिकेशन पहुँच पाए। तो इस वीडियो का टारगेट रखते हैं 50 प्लस लाइक्स का। और मैं आपको भी कहना चाहूँगा, यदि आप किसी भी कंपनी के शेयर को बाई करते हैं या सेल करते हैं तो एक टारगेट लेकर ही बाई सेल किया कीजिए। तो चलिए पहले हम कुछ रोज़ की तरह कंपनी का कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन देखते हैं, जो कि IPO लाने का तीन ऑब्जेक्टिव बताया जा रहा है। तीन ऑब्जेक्टिव है। एक है कि जो मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है उसको फैसिलिटी को एक्सपेंड करना, एक्सपेंशन उसको बढ़ाना, और दूसरा है कि यह मशीन खरीदेगा जो पैसा इससे IPO से मिलेगा, और तीसरा जो भी सर्टेन बोरोइंग है, उधार लिया गया है कंपनी के द्वारा, वह पेमेंट किया जाएगा। आपको IPO ओपन होने का डेट बताया जा रहा है 20 जनवरी 2021 से और 22 जनवरी दो हज़ार बाईस, दो हज़ार इक्कीस को यह क्लोज कर दिया जाएगा। और यह टोटल IPO का साइज़ 1000 करोड़ होने वाला है और इस IPO में थ्री हंड्रेड, तीन सौ करोड़ रुपये का फ्रेश इशू होने वाला है। फ्रेश इशू मीन्स यह तीनों जो मेन ऑब्जेक्टिव है उस काम के लिए आएगा और 700 जो रेस्ट ऑफ 700 है करोड़ रुपीज़ है, यह कंपनी के प्रमोटर अपने हिस्सेदारी बेच रहे हैं, जो कि कंपनी के प्रमोटर्स अपने हिस्सेदारी बेच रहे हैं तो उनके पास यह 700 करोड़ रुपीज़ आएगा और 300 करोड़ रुपीज़ आपको यह तीन ऑब्जेक्टिव को फुल फुलफिल करेगा, जो पहले हम लोग तीन ऑब्जेक्टिव देखें। और इसका प्राइस वैल्यू होने वाला है, फेस सॉरी फेस वैल्यू इस शेयर का होने वाला है टेन रुपीज़। और वहीं पे बात किया जाए इस कंपनी के प्राइस बैंड होगा आपको 360 से लेकर 370 के बीच में, इसका जो तेरह सौ सत्तर साठ से लेकर 1370 के बीच में होने वाला है इसका प्राइस बैंड। बात करें यह IPO 2021 का फर्स्ट IPO हो सकता है, क्योंकि IRFC IPO जो आने वाला था वह अभी तक उसका कोई कंफर्मेशन नहीं आया है। वैसे मैं एक वीडियो अपलोड करके इस चैनल पर आप लोगों को बता दूंगा कि क्या एक्सपेक्टेड है, क्या एक्सपेक्टेशन अब लगाया जा रहा है कि क्या होने वाला है। तो वीडियो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, क्योंकि आज ही वीडियो अपलोड करूंगा कि आज क्या IRFC IPO का अपडेट आया हुआ है और क्या आगे का रणनीति हो रहा है। सो इन सब के बारे में डिस्कस करेंगे अगले वीडियो में। तो पहले इस वीडियो में हम लोग देख लेते हैं बेसिक डिटेल जो कि अभी दिए हुआ है आपको। 15 जनवरी को प्राइस बैंड अनाउंस करेगा और 18 से एंकर इन्वेस्टर जो कि बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर होते हैं उनके लिए खोला जाएगा। और आपको क्यू आई और एन आई और रिटेल इन्वेस्टर के लिए 20 जनवरी 2021 को ओपन किया जाएगा और 22 जनवरी 2021 को क्लोज कर दिया जाएगा। और आपको अलॉटमेंट आपको दिखाया जाएगा 27 जनवरी 2021 को। और आपका पैसा यदि अलॉटमेंट नहीं होने के बाद आपके पैसे को अनब्लॉक कर दिया जाएगा 28 जनवरी 2021 को। और आपको आपके एक डीमैट अकाउंट में अलॉटमेंट के बाद आपके शेयर आ जाएंगे 29 जनवरी 2021 को और 1 फरवरी से आपको यह बीएसई और एनएसई पर ट्रेड होते हुए देख देखने को मिल सकता है। बात करें वहीं पे इस कंपनी के चार पीयर कंपटीटर है जो कि पहले ही बीएसई और एनएसई पर लिस्टेड है। यह कंपनी क्या एशियन पेंट्स है, बर्गर पेंट्स है, कंसाई नेरोलेक्स और एक्सो नोबेल, ये चारों कंपनी पहले से ही बीएसई और एनएसई पर लिस्टेड है। इन कंपनी चारों कंपनी के लिस्टेड होने के बाद भी ईयर ऑन ईयर बेसिस पे इस कंपनी का ग्रोथ बहुत ही अच्छा है। पहले हम लोग ईयर ऑन ईयर बेसिस पर ग्रोथ देखें तो इसका 2018 में था टोटल एसेट आपको देखने को मिल रहा था जो कि मिलियन में दिया हुआ है, यह दो हज़ार नौ सौ तिहत्तर दशमलव सैंतालीस था और आपको रेवेन्यू बताया जा रहा था आपको चार हज़ार तीन इकतीस दशमलव जीरो पाँच और नेट प्रॉफिट आपको यहाँ पे 2018 में बताया जा रहा था 31 मार्च को इक्कीस एक सौ अट्ठाईस दशमलव छः दो। और वहीं पे बात किया जाए 2019 की तो 2019 में बढ़ के हो गया तीन हज़ार सात सौ इकतीस दशमलव तिरासी टोटल एसेट और रेवेन्यू की बात किया जाए तो पाँच हज़ार तीन सौ बहत्तर दशमलव छः दो हो गया और आपको प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, टैक्स देने के बाद प्रॉफिट कंपनी के पास बचा दो सौ अस्सी अड़सठ दशमलव सात जीरो आपको प्रॉफिट देखने को मिला। और कंपनी की बात किया जाए 2020 की तो 2020 की बात किया जाए तो आपको एसेट पे भी प्रॉफिट देखने को मिला, बढ़त देखने को मिला जो कि चार हज़ार दो सौ उन्नीस दशमलव पाँच नौ हो गया और आपको रेवेन्यू में भी ग्रोथ देखने को मिला जो कि छः हज़ार दो हज़ार उन्नीस के कंपेरिजन में छः हज़ार दो सौ चौंसठ दशमलव तीन छः हो गया और आपको नेट प्रॉफिट में भी डबल हो गया। नेट प्रॉफिट इस कंपनी का चार हज़ार चार सौ अठहत्तर दशमलव एक पाँच हो गया और आपको यह हाफ ईयरली दिया हुआ है सितंबर तक का 2020 तक का अभी तक जो है यह आपको दिया हुआ है चार हज़ार एक सौ बारह दशमलव नौ एक एसेट है और रेवेन्यू आपको जो हाफ ईयरली यहाँ पे दिखाई दिया जा रहा है दो हज़ार छः सौ दो दशमलव छः चार तीन है, जो कि बीच में कोविड के कारण भी यह बिजनेस को इफेक्ट किया है, तो इस कारण से भी इसको हाफ ईयरली देखा जाए तो इसके हाफ ईयरली में कम दिखाई दे रहा है क्योंकि आपको कोविड सब बिजनेस को इफेक्ट किया है तो इसको भी इफेक्ट किया है, तो इसलिए इसके रेवेन्यू में भी कम देखने को मिल रहा है। और टैक्स देखें तो टैक्स यहाँ पे आपको आफ्टर टैक्स इसका प्रॉफिट देखें तो आपको दो सौ बहत्तर जो कि प्रॉफिट अच्छा दिखने को मिल रहा है, क्योंकि और इसी वजह से आपको ग्रे मार्केट प्रीमियम में दिन जब भी ग्रे मार्केट नज़दीक हो रहा है, पंद्रह तारीख को जब भी अनाउंस होने वाला है प्राइस बैंड, जितना नज़दीक आ रहा है उसके ग्रे मार्केट में उछाल देखने को मिल रहा है। कल हम लोग ग्रे मार्केट इसका प्रीमियम देखे हुए थे सात, आपको ग्रे मार्केट प्रीमियम बता रहा था सात सौ पचास रुपया और वहीं पे एक लॉट पे आपको सिक्स हंड्रेड सिक्स थाउजेंड आपको लिस्टिंग देखने को मिल रहा था, जो कि आपको तीन सौ, तेरह सौ साठ से लेकर तेरह सौ सत्तर होने वाला है इसका प्राइस बैंड। तो उस प्राइस बैंड पर आपको सात सौ पचास रुपया मीन्स फिफ्टी परसेंट लिस्टिंग देखने को मिल रहा था। और आज की बात किया जाए बारह जनवरी की, तो बारह जनवरी का इसका ग्रे मार्केट प्रीमियम आपको बताया जा रहा है आठ सौ सत्तर रुपया इसका ग्रे मार्केट प्रीमियम है, जो कि आपको तेरह सौ सत्तर रुपया मान लीजिए इसका प्राइस बैंड होगा, तो उस पर आपको आठ सौ सत्तर रुपया प्रॉफिट एक शेयर पर देखने को मिल सकता है, जो कि बहुत ही अच्छा भी इसका रिस्पॉन्स ग्रे मार्केट प्रीमियम में देखा जा रहा है और ग्रे मार्केट प्रीमियम में ट्रेड होते हुए भी देखने को मिल रहा है। तो हम लोग एक्सपेक्ट करते हैं कि इसमें अच्छा खासा लिस्टिंग गेन देखने को हम लोगों को मिल सकता है। यदि वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर कीजिए, क्योंकि उन तक भी एक INDIGO PAINTS के IPO के बारे में इन्फॉर्मेशन पहुंच पाए। तो keep investing, keep growing. Thank you, thank you for watching this video. यदि कोई क्वेरी हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए, कोशिश करेंगे आंसर देने का।